भूत पूरक सैनिक अर्ध सैनिक बल वेलफियर एसोसेशन मंडी इकाई द्वारा वाहन चाल को को सरक सुरक्षा के प्रती जागरुप किया गया इस मौके पर आठियो मंडी संजीत सिंग विशेश रूप से मौजूद रहे इकाई अध्यक्ष भूत सिंग सकलानी ने कहा कि आए दिन सडको पर भारी यातायाद बढ़ जाने से दुरगटनाए होने के कारण सडक सुरक्षा एक विशेश विशेब बन चुका है यदि चालक सडक सुरक्षा नियमों का पालन करते हैं तो दुरगटनाए रोकी जा सकती है उन्होंने कहा कि ट्राफिक नियम का पालन एक नैतिक नियमों से जुड़ा मामला है इस मौके पर एसोसेशन के सदस्य ने सडक सुरक्षा के नियम लिखे पर्चे भी वहन चालकों को वित्रित किये नियम डाले हैं जरत ध्यान से पढ़ने के लिए डाले हैं हम इंडिविजुल इनको देते हैं लास में यह भी लिखा हुआ है कि मतलब खुद भी पढ़ें और दूसरों को भी पढ़ाएं यह जो आज माचल पर्देश वारा सरकारत्वरा सडक सरक्सा का कारेकरम चलाया जा रहा है उसमें बड़ी खुशी की बात है कि हमारे जो परामिल्ट्रीस पर्देश विए से अनिया जो भी परामिल्ट्री साहीं हैं वह इसमें बरचड कर भाग ले रहे हैं उन्होंने यह कि छपाया है और इन्होंने खुद अपनी सेवाइं देने का हमें भरोशा अब दिया है सरकार भी चाहती है है कि अदिक से दिक लोग इस कारेकरम से जुड़े और सिर्फ ये सरकारी अधिकारी और करम Đ KöAC सब्सक्राइब करेंगों का कारेकरम ना बने बलकि यह जलता का कारेकरम बने और बड़ी खुशी की बात है कि मुझे लगता है कि माचल प्रदेश में यह पहली बार हो रहा है जब हमारे डिकारी और करमचारी जो परामिल्टरी फोसी से आए हैं जो खुद एक बहुत जानों से आई हुए हैं यह अपने अपने जिले के अपने अपने सब्डिवीजन्स और इलाकों में जाके इसका परचार और परसार करेंगे ताकि लोगों की जानमाल का रक्षा हो सके डिव्वे ही माचल टीवी के लिए मंडी से अंकित कुमार की रिपोर्ट तो चले आईए हैपी फैशन माल नेर चाक मंडी